जितना अच्छा मैं हूँ, मुझसे अच्छे अच्छे हज़ारों लोग इस दुनिया में हैं और ये दुनिया सिर्फ़ मेरे बलबूते नहीं चलती है, बहुत लोग हैं, सबके योगदान से चलती है, मैं तो उनमें से एक हूँ। आजकल एक नया शब्द चल पड़ा है, हो सके तो इस पर अभी से थोड़ा सा सोचना शुरू कर दीजिए और ना हो तो आईएएस बनने के बाद सोच लीजिएगा। इसके लिए बोलते हैं स्पिरिचुअलिटी क्वोशिएंट। आजकल स्कूल वगैरह में इसको सिखाने की परंपरा शुरू हुई है, बहुत सारे स्कूल्स में आजकल इसकी बात होती है। स्पिरिचुअल होने का मतलब ये नहीं है कि मैं आपसे पूजा पाठ करने के लिए कह रहा हूँ कि आप मंदिर जाएँ, मस्जिद जाएँ, मैं उसकी बात नहीं कर रहा हूँ। स्पिरिचुअल होने का बहुत सरल सा मतलब पता क्या है? दो चीजों से कनेक्टेड रहना, एक अपने आप से और एक संसार से। कनेक्शन दो चीजों के साथ रखना है तो फिर तैयारी क्या और जीवन क्या, सब चीजें बेहतर हो जाएँगी। एक सेल्फ के साथ और एक इस दुनिया के साथ कैसे रखना है। कई बार क्या होता है कि हम चकाचौंध में ना अपने आप को भूल जाते हैं, खुद से ही बात नहीं कर पाते। और जितना जरूरी है दूसरों से बात करना, उतना ही जरूरी है खुद से बात करना। तो दिन में 10-15 मिनट ना अपने लिए रखना है, जिसको आजकल लोग मी टाइम कहने लग गए हैं, खुद से बात करनी। जहाँ में उसने बड़ी बात कर ली, जिसने खुद से मुलाकात कर ली, खुद से मुलाकात करनी है। खुद से मुलाकात करने के दो तीन तरीके अच्छे होते हैं। जो तरीका मुझे पसंद है, अकेले सैर पे निकल जाइए और सैर पे झुंड साथ लेके मत चलिए। नेताजी नहीं बनना है कि आपने के पीछे जो पाँच फॉलोवर्स आ रहे, भैया भैया भैया, आपको मजा आ रहा है कि सब भैया बोल रहे हैं, सब दीदी बोल रहे हैं, ये ड्रामा नहीं करना है। अकेले, और अकेले आजकल की पीढ़ी में क्या अकेले चलते हैं, फोन यह है, दो कान में टोपे लगाए और उसके अंदर गाने चल रहे हैं। वो नहीं, वो तो शोर आपके साथ चल रहा है ना, वो शोर नहीं चाहिए, कुछ नहीं लेके चलना है। मोबाइल फोन है भी तो उसको यूज नहीं करना है, रखिए सिक्योरिटी के लिए, कहीं कुछ दिक्कत हो जाए। अकेले टहलते रहिए पंद्रह मिनट आधा घंटा, फिजिकली फिट रहेंगे एक तो। और आप पाएँगे जब आप अकेले टहलेंगे बहुत सारे विचार आने लगेंगे, आत्ममंथन होगा, इंट्रोस्पेक्शन होगा। बेशक इतना ही हो कि कल मैंने जितनी पढ़ाई की काफी थी या नहीं थी, और क्या पढ़ सकता था, या ये जो मुद्दा चल रहा है उस पर क्या क्या आर्गुमेंट्स मैं सोच पा रहा हूँ, एक आर्गुमेंट ये है, दूसरा ये है, तीसरा ये है, और विपक्ष में ये सोच पा रहा हूँ, कुछ और भी होना चाहिए, घर जाके देखता हूँ। या फिर ये कि कल मैंने जिस तरीके से उससे बात की वो शायद ठीक नहीं की, और इतना भी क्या अहंकार, गलती हो गई तो माफी मांग लेता हूँ, बोलना खराब लगता है मैसेज कर देता हूँ, खट से फोन निकाला, उसको मैसेज किया, भाई कल मैंने शायद गलत बोल दिया, माफी चाहता हूँ।
और जब आप माफ़ी मांगेंगे ना, आप पाएँगे कि आपका दिल इतना हल्का हो जाएगा उसके बाद। और जिससे माफ़ी मांगी है, उसका भी दिल हल्का हो जाएगा। और वो कायदे का इंसान होगा, तुरंत माफ़ करेगा और भाग के आएगा आपके पास। क्योंकि वो भी बोझ क्यों रखना चाहेगा दिल पे भाई? एक छोटी सी बात में दुनिया की अधिकांश झंझट सिर्फ़ इसलिए है कि जिसको गलती मान लेनी चाहिए, गलती मानता नहीं है। मान लो छोटी सी गलती अगर हुई है ईमानदारी से तो मान लो क्या दिक्कत है। अपने आप को बहुत तोप नहीं समझना है कि जहाँ हम खड़े होते हैं वहाँ से लाइन शुरू होती है। क्यों होती है? तुम रेलवे के गार्ड हो क्या? तुम मतलब पुलिस वाले हो जो लाइन शुरू होती है वहाँ से। क्यों शुरू होगी भाई तुम? हम लाइन के बीच में खड़े हैं। हमसे आगे भी हैं, हमसे पीछे भी हैं, हम बीच में हैं। और सच बात तो ये कि हम सब बीच में ही हैं। आप कितने भी सफल हो जाएँ, इस दुनिया में कुछ लोग आपसे आगे ही रहेंगे। कितना भी ज़ोर लगा लीजिए। आप उद्यमी बने और आप सोचे कि मैं जेफ बेजोस को हराऊँगा, मैं एलोन मस्क को हराऊँगा, हो सकता है ऐसा कर लें दो चार पाँच दिनों के लिए, फिर कोई ना कोई आगे निकल जाएगा। उसमें तो वही हाल होता है, हर चार दिन में कोई आगे निकल जाता है। कितने ताकतवर हो जाएँगे? मतलब जितने भी ताकतवर होंगे, आप देश के पीएम बन जाएँगे, पर पूरी दुनिया तो आपके कंट्रोल में नहीं आ जाएगी ना उसके बाद भी, कोई आपसे ताकतवर होगा ही होगा। और आप कितने भी कमज़ोर हो, आपसे कमज़ोर बहुत लोग दुनिया में रहेंगे ही रहेंगे, क्योंकि दुनिया एक सातत्य है, कॉन्टिन्यूम है, जिसका एक हिस्सा आप हैं। हम समुद्र की बूंद की तरह हैं, हम समुद्र नहीं हैं। और जब हम खुद को बहुत बड़ी तोप समझते हैं ना, हमें लगता है कि मतलब मैं तो बारूद हूँ, जलूँगा तो पता नहीं क्या कर दूँगा, कुछ नहीं होता। इस इतने बड़े ब्रह्मांड में सच बात यह है कि हमारी हैसियत है नहीं कुछ भी, धूल के कण के बराबर है। हाँ, एक जीवन है, उस जीवन को अच्छे से गुजारना चाहिए। और जीवन को अच्छे से गुजारने में दो चीज़ें बहुत ज़रूरी हैं। एक, सेल्फ इवेल्युएशन, सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन करते रहना है, और यदि मैं कहीं गलत हूँ तो उस गलती का परिष्करण होना चाहिए। ईमानदारी से स्वीकार लेना चाहिए कि हाँ गलती हुई, इसे ठीक करूँगा। अगर अकेले सैर ना हो पाए, डायरी लिखिए। डायरी बड़ा अच्छा तरीका है, तो डायरी में ईमानदारी से अपनी कमियाँ लिखिए। और दूसरी चीज, इस पूरे संसार के साथ एक लिंक अपना महसूस कीजिए। ईश्वर को मानते हैं तो ईश्वर से कर लीजिए, ईश्वर को नहीं मानते हैं या किसी और धारणा को मानते हैं उससे कर लीजिए, नहीं तो पूरी सृष्टि से, पूरी प्रकृति से, पूरे ब्रह्मांड से। ये कनेक्शन कैसे होता है? हमेशा ये ना लगे कि ये मैं हूँ, ये वो है, ये फील हो कि इस पूरे संसार का एक हिस्सा मैं भी हूँ, और यहाँ कुछ भी बुरा है तो उसमें मेरी भी हिस्सेदारी है। मसलन आप सड़क पे जा रहे हैं, एक बच्चा किसी पशु को पत्थर मार रहा है, आप सोच सकते हैं कि मुझे क्या मतलब है, मैनू की।
पर आप ये भी सोच सकते हैं कि आप उस बच्चे को समझाएँ कि बिना बात के क्यों परेशान कर रहे हो उसको, क्या ज़रूरत है परेशान करने की। वो पशु thank you बोलने नहीं आ सकता, उसको समझ भी नहीं आएगा कि आपने क्या किया उसके लिए। और thank you या एहसान किया, इसके शुक्रिया के लालच में अगर आप कुछ कर रहे हैं तो उसकी वैल्यू है भी नहीं। कुछ अच्छा करने की वैल्यू तभी है जब आप इस भाव से नहीं करते कि इसका जवाब क्या मिलेगा, प्रतिक्रिया में क्या मिलेगा। छोटी सी बात आपने कह दी कि बेटा उसको भी दर्द होता है, क्यों परेशान कर रहे हो, तुम्हें कोई मारे कैसा लगेगा, मत मारो। इस पूरे संसार के हर प्राणी के साथ एक हल्का सा कनेक्शन महसूस करना, और आप पाएँगे जैसे ही आपको ये होने लगेगा ना, जिंदगी के बोझ बहुत कम हो जाएँगे। और आप पाएँगे कि भाई एक संसार है, मैं उसमें हूँ, मैं अपनी भूमिका निभा रहा हूँ, ईमानदारी से निभाऊँगा, सफल होने की हर पुरजोर कोशिश करूँगा, लेकिन ये ब्रह्मांड सिर्फ मैं नहीं हूँ, लाखों करोड़ों लोग हैं, सबकी अपनी कहानी है, अपनी जिंदगी है। और जब इस माइंडसेट से जिएंगे तो सफलताएँ आपको जमीन से उठा नहीं देंगी, विफलताएँ आपके जमीन, नीचे की जमीन को खींच नहीं लेंगे। पैर टिके रहेंगे जमीन पर, सफलता में भी, और विफलता में पैर उखड़ेंगे नहीं। और आप देखेंगे सफल से सफल व्यक्ति अगर अहंकारी हो, आपके मन में विरोध का भाव आता है उसको लेकर, वैपरीत्य का भाव आता है, नाराजगी का भाव, हिकारत का भाव आता है। मजा तब है जब आप बेहद सफल हो और उतने ही विनम्र हो, उतने ही ग्राउंडेड हो, उतने ही जमीन पर हो। और जमीन पर तभी रहेंगे जब आपको ये एहसास हो कि जितना अच्छा मैं हूँ, मुझसे अच्छे अच्छे हजारों लोग इस दुनिया में हैं, और ये दुनिया सिर्फ मेरे बलबूते नहीं चलती है, बहुत लोग हैं, सबके योगदान से चलती है, मैं तो उनमें से एक हूँ। चलिए, प्रवचन तो समाप्त हो गया।